नमस्कार साथियों, मैं हूं एडवोकेट AshOK Chaudhary. साथियों, आज नए टॉपिक पे बात करेंगे जापान से रिलेटेड। मैंने एक दो वीडियो पहले भी डाले थे। ये बताना मेरा काम आप लोगों तो इंक्वायरी सही देना, आप तक इंक्वायरी सही पहुंचाना होता है। बाकी आप करोगे तो भाई अपने हिसाब से, क्योंकि ये इसलिए बताना पड़ रहा है कि बहुत सारे फेक वीडियो यूट्यूब पे पड़े हैं या फिर एजेंट या फिर अखबार में, फेसबुक पे इतने ज़्यादा एड्स वगैरह चलते हैं कि जी हमारे पास जापान का काम है, हमारे पास ये जॉब है, वो जॉब है, आप जॉब ले लो। अब भाई अब सीधी सी बता दूं कि जापान का एजेंट से काम ही नहीं होता। और दूसरी बात, अगर जापान का कहीं पर काम आता है तो बहुत बड़ी जो मैन पावर एजेंसीज होती है उनके पास जॉब आता है। ये टुच्चे एजेंट होते हैं ना जो हर कहीं पे खोल के बैठे हैं ऑफिस हैं, जिनके पास कुछ है नहीं, एक टेबल चेयर लेके बैठे हैं, वो बोलते हैं कि जी हम आपका जापान का करवा देंगे। गारंटी के साथ बोलता हूँ किसी का भी ये नहीं करवा सकते। और करवाए तो भाई आप उनसे प्रूफ मांगिए कि ठीक आप हमें प्रूफ दीजिए, पासपोर्ट में वीज़ा लगा है बंदा आपका, पासपोर्ट में भी स्टिकर नकली लगते हैं, इस पर बहम में मत रहना आप कि अगला आपको दिखा दे कि ये देखो जी हमारा वीज़ा लग गया है, उस पर मत जाइए। आप तय तक जाइए तब पता लगेगा कि सच्चाई क्या है। तो मैं बता दूं कि अगर मान लीजिए आप जापान का वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं तो सीधी सी बात है कि आपका वीज़ा आपके पास या तो रिस्पॉन्सर होना चाहिए वहाँ का, वहाँ की कंपनी मान लीजिए या ओनर मान लीजिए, वो अगर रिस्पॉन्सर है तो आपका वीज़ा आराम से मिल सकता है। आपके जो डॉक्यूमेंट हैं उनको वो बंदा आपका जो रिस्पॉन्सर वहाँ का जो ओनर है वो क्या करेगा, सर्टिफाइड ऑफ एलिजिबिलिटी डॉक्यूमेंट्स आपके जापान एम्बेसी, वहाँ के इमिग्रेशन की बात कर रहा हूँ, वहाँ जापान में आपका ओनर रिस्पॉन्सर है वो वहाँ पे जमा करवाएगा। वहाँ के बाद अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है वहाँ की एम्बेसी में तो वो वहाँ के ओरिजिनल आपको डॉक्यूमेंट वहाँ के, जैसे मान लीजिए आपका जापान में सिलेक्शन हो जाता है कि भाई ठीक है वर्क परमिट वीज़ा के लिए ये बंदा एलिजिबल है, इसको वीज़ा मिल जाएगा, तो वो आपको क्या करना पड़ेगा, फिर वहाँ का जो ओनर है वो आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको इंडिया भेजेगा, चाहे वो बाई पोस्ट भेजे चाहे कैसे भी भेजे, वो डॉक्यूमेंट आपको ओरिजिनल और आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जिसमें आपका एक्सपीरियंस लेटर हो गया, जिस पर्पज से आप जिस जॉब में जा रहे हैं वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, पासपोर्ट, जितनी भी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं वो कंप्लीट डॉक्यूमेंट लेके आपको यहाँ इंडिया में जापान एम्बेसी में आपको जमा करवाने होंगे। ठीक है, क्योंकि वहाँ से सिलेक्शन हो जाता है जापान से तो ईजिली वहाँ वीज़ा आपको आराम से मिल जाएगा, कोई झंझट नहीं रहेगा। तो सीधी सी बात हो कि एक है, अगर आपके पास जापान का रिस्पॉन्सर है तो आपको वीज़ा मिल सकता है, अदरवाइज आप एजेंटों के चक्कर में या फिर भाई ऐसे करोगे तो फिर इम्पॉसिबल है। अब बहुत सारे लोग ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, वो ऑनलाइन अप्लाई तभी सक्सेस होता है जब वहाँ से आपको रिस्पॉन्सर करता है कोई बंदा कि ठीक है आप मेरे इस जॉब में आप आ सकते हो, तो फिर वो डॉक्यूमेंट वहाँ जमा करवाए, वो अगर एलिजिबल होता है तो वो बंदे को ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ में यहाँ जमा होते हैं और वीज़ा आपका निकल सकता है और आपको वीज़ा जापान का मिल सकता है। तो शॉर्ट तरीका ये है, बाकी बहुत सारे ऑप्शन होते हैं भाई एजेंटों के चक्कर में ये वो, तो कोई मतलब नहीं है, थोड़ा सा ध्यान दे दीजिए। इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि जापान का रिस्पॉन्सर ओनर होगा तो ही आपको वीज़ा मिलेगा, अदरवाइज वीज़ा नहीं मिलेगा, दूसरों के झांसे में ना आए। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हर रोज़ इसी तरह की अच्छी टॉपिक आपको सही जानकारी मिलती रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।